सिटी पोस्ट आपके साथ में मेहो नामे का देखिए पटना जो है वो अपराधियों का गढ़ बनता जा रहा है पटना पुलिस के लाग दावों के बावजूद अपराधी जो हैं आपर लगतार घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं सिटी के मअल सपुलामी ठाना इलाके में रवीवार किया अनी कि कल देर रात अपराधियों अक पंचली बेचने वाले की गोली मार करके हथ्या कर दी पच्छा साल का पारस सैनी मचली बेच करके अपने घर लोट रहा था इसे दुरान अपराधयों निशाना बनाया इस घटन इसी दोरान मुसहरी नाले के पास दो तीन अपरादी उससे उलजगे और एक ने पिस्टल निकाल करके सीधे उसके सिर में गोली मार दी गोली रगने के साथ ये मौके पर पारस सहनी की मौत हो गई पारस की साथ एक और शक्स भी मौजूद था जिसने भाग करके किसी दरीके स अपनी जान बचाई और बाकी लोगों को इस घटना की बारे में जानकारी पारस सहनी को गोली मारि गई वहां से उसका घर किवल पचास मीचर की दूरी पर था GSP अमित शोरन के मताबिक हत्या की वज़र अब तक साफ नहीं हो पाई है मित्त के शरीर में गोलियों के दो निशान पाई गया है CCTV फूटेज भी खंगाली जारी है पर जोनों कारोप है कि कई जब उपर वैद शराब का धंदा होता है और संभवता शराब माफिया से जुड़े रोगों नहीं पार सेहनी को गोली मारी है सवाल यह उठता है कि पटना जो है वो बिहार की राजधानी है और बिहार की राजधानी में अगर ये हालत है तो सोची के विहार के और जोगों पर क्या अपराद का ग्राफ हो सकता है फिरा इसको पर में इतना ही नामकाओ के दीजिए जासत नरशार देश के सुप्रसित कथा वाचब आदरनी स्रीस्याम सुंदर परासर जी की पावन उपस्थिती में भाई स्री गुपते स्वर पुर्व डीजी पी के मुखार बिन से स्रीमत भगवत कथा व्रिंदावन के परासर अध्यात्म पीठ फेज टू चैतन्य विहार कॉलनी से दिनांग 25 जुलाई से 31 जुलाई तक प्रती दिन अपराहन 3 बजे से 6 वजे तक होगी सीधा प्रसारन, सिटी पोस्ट, अध्यात्म और सिटी पोस्ट लाईज यूटूब चैनल पर